Thapki के साथ हुई शादी को नहीं मानेगा Purab, लेकिन किस्मत को होगा कुछ और ही मंजूर और जुड़ जाएंगे Purab और Thapki एक दूसरे से। जी हाँ दोस्तों, आपके फेवरेट शो thapki pyar ki के अपकमिंग एपिसोड में अब आप देखेंगे कि शादी होने के बाद में Purab बहुत ही ज़्यादा गुस्सा करेगा मंडप में, Thapki को बहुत कुछ कहेगा भी और सबके सामने ऐलान कर देगा कि ये शादी एक धोखा है, मैं ये शादी नहीं मानता। Purab का बहुत ही गुस्से वाला अवतार देखने को मिलने वाला है दोस्तों, और तभी मंडप में आग भी लग जाएगी। Thapki आग देखकर बहुत ज़्यादा घबरा जाएगी और Purab को बचाने की कोशिश करेगी, लेकिन Purab को बचाते बचाते Thapki के सर पर चोट लग जाएगी और Thapki बेहोश हो जाएगी और मंडप के चारों तरफ आग फैल जाएगी। Purab को Thapki की परवाह होगी और वो Thapki को गोद में उठाकर मंडप से बाहर लेकर उसे कमरे तक लेकर जाएगा। तभी Purab के पैर से गृह प्रवेश का कलश भी गिरेगा, तो लाल रंग से भरी थाली में भी Purab अपना पांव रखेगा और Thapki को लेकर कमरे की ओर बढ़ेगा। और ये सारे संकेत देखकर veena devi और Purab की दादी बहुत ही खुश होंगे। उन्हें यही लगेगा कि शायद Thapki और Purab एक दूसरे के लिए ही बने हैं और यही माता रानी का फैसला भी है। यानी कि भले ही Purab इस शादी को ना माने दोस्तों, लेकिन किस्मत ने इन दोनों को जोड़ दिया है। माता रानी का भी यही फैसला है कि Purab और Thapki एक ही हो जाएं। और यहाँ पर veena devi का यही मन था कि Thapki उन्हीं की बहू बने और ऐसा ही हुआ। लेकिन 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 अभी तो शो में ट्विस्ट आना बाकी है, क्योंकि Thapki की अटक अटक कर बोलने वाली सच्चाई तो veena devi के सामने अभी तक आई ही नहीं है। देखना होगा कि कहीं सच्चाई जानने के बाद में veena devi, जहां अभी Thapki से बहुत प्यार करती है और अपनी बहू बनाना चाहती थी, कहीं सच्चाई जानने के बाद में नफरत ना करने लग जाए। वैसे आपका क्या ख्याल है दोस्तों, क्या Purab अपना लेगा Thapki को, अपना लेगा अपनी शादी को? comment सेक्शन में बताना ना भूलिएगा और टीवी शोज और बॉलीवुड की ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले।